खबर अयोध्या से है, जहां हमारे संवाददाता सुबोध श्रीवास्तव की खास बातचीत में नकली किन्नर को लेकर किन्नर पिंकी मिश्रा ने क्या कहा, देखिए इस रिपोर्ट में।
धनुर्जी, मैं अयोध्या में हूँ और इस समय हम उस पीठ पर बैठे हुए हैं किन्नर समाज की जो है यहाँ पर ये पिंकी मिश्रा जी हैं और जो कि गुलशन बिंदु के उत्तराधिकारी भी हैं यहाँ पर और यहाँ की गद्दी के महंत भी हैं। और आज हम इनसे पूछेंगे किस तरह का नकली किन्नर आप लोगों ने यहाँ पर जिस तरह से पकड़ा है और हम आपको दिखाना चाहेंगे जो किन्नर पकड़ा गया है नकली वाला उस उसने कितना हेराफेरी करके और ये सामान को आप देख लीजिए किस तरह से उसने जो है यहाँ पर इकट्ठा किया था और इन लोगों ने कैसे लेके आए हैं। और आइए हम बात करते हैं किन्नर जी से कि जो है क्या पूरा प्रकरण क्या है। सबसे पहले आपका जो है स्वागत है टीवी चैनल में और आप ये बताएं कि जो है पूरा मामला क्या है, कैसे?
सबसे पहले तो मैं अपनी अयोध्या जनता को और मीडिया भाई को, प्रशासन को बहुत बहुत मेरा नमस्कार, हाथ जोड़ के मैं नमन करती हूँ, प्रणाम करती हूँ। ये एक महीना पहले भी मैंने इसको पकड़ा था तो किसी का बच्चा समझ के थाना पूरा कलंदर में दिया था, लेकिन किसी का बच्चा समझ के दरोगा जी से मैंने बोल दिया था कि तो एक दो दिन रुकेगा, अपना छोड़ दीजिएगा। लेकिन आज ये इलाके के अंदर जाके और गुलशन बिंदु जी का बेटा बता, बेटी बताता अपने आप को कि मैं गुलशन बिंदु जी की बेटी हूँ, और जजमा बच्चा पेट में ही था और उसके पेट पर लात भी इसने मार दी और ये भी बोला कि जो अगर हमारा नेग नहीं दोगी तो बच्चा पेट में ही मर जाएगा।
एक एक बड़ा सवाल होता है, जिस तरह से आपने बताया कि ये इतनी बड़ी वारदात और अपराध कर चुका है, तो ऐस, कैसे मालूम हुआ आपको कि ये इसके ऐसे मामले में?
जी। जी, हमें मालूम हुआ क्योंकि गांव-गांव पहली चीज़ तो हम कार्ड बांट रहे हैं, अपना फ़ोन नंबर गांव-गांव कार्ड बांट रहे हैं, तो किसी गांव वालों ने नंबर उठा के हमारे पास फ़ोन कर दिया कि ये जिसके घर में रहता था वहाँ पे भी ये उनके घर में कब्जा करके रहता था, वो उनकी राजीमंदी से नहीं रहता था और डला डराता था कि ज़्यादा करोगे तो पाँच सौ किन्नर बुला के तुम्हारी ऐसी वैसी कर देंगे।
अच्छा, ये जिस तरह से जो ये वारदात किया इसने, इससे पहले भी कोई वारदात किया था?
जी। जी, इसके पहले भी वारदात किया था, लेकिन हमने ये सोचा कि ये भी किसी की औलाद है, किसी का बच्चा है, क्या फ़ायदा है किसी को कुछ कहने से, चलो कोई बात नहीं, अपना क्या पता आपकी बार छोड़ें तो सुधर जाए।
जैसे ये आपके समाज को बदनाम कर रहा है, तो क्या लगता है कि आपके अंदर कैसे क्या फीलिंग आ रही होगी और क्या चाहती हैं इसके बारे में?
जी। जी। मैं यह मेरे नाम को जो समाज में बदनाम ये कर रहा है, पहली चीज़ तो उससे हमारे दिल को बहुत बड़ा ठेस पहुंचा है, क्योंकि हम इज्जतदार किन्नर हैं, है ना। हमारी श्री गुलशन बिंदु किन्नर जी थी, एक मान सम्मान अलग ही बना के गई किन्नरों के लिए, और ये बहुत शर्मनाक बात थी और इसको इसीलिए हमने पकड़ा, पकड़ के प्रशासन के हाथ में दिया।
ए, एक बहुत बड़ा सवाल है, जिस तरह से ये बताइए कि इसका नाम क्या है और कहाँ का रहने वाला है ये?
ये उससे हमारे दिल को बहुत बड़ा ठेस पहुंचा है, क्योंकि हम इज्जतदार किन्नर हैं, है ना। हमारी श्री गुलशन बिंदु किन्नर जी थी, एक मान सम्मान अलग ही बना के गई किन्नरों के लिए, और ये बहुत शर्मनाक बात थी और इसको इसीलिए हमने पकड़ा, पकड़ के प्रशासन के हाथ में दिया।
ए, एक बहुत बड़ा सवाल है, जिस तरह से ये बताइए कि इसका नाम क्या है और कहाँ का रहने वाला है ये?
ये अपना नाम कुछ बताता है, हमें तो याद नहीं है, चेला मेरा जानता होगा। आज जो है यही मसौदा के साइड में कहीं रहता है, और बीकापुर में, और बीकापुर में रहता है पंडित का बादशाह पांडे का। और उनके माँ बाप को भी फ़ोन किया गया, खबर की गई, तो उनके माँ बाप बोले भाड़ में जाए, हमसे कोई मतलब नहीं।
अच्छा, पुलिस पुलिस ने कितनी कार्रवाई की अभी तक में आपके ये बताएं?
पुलिस ने बहुत कार्रवाई की, क्योंकि अभी अभी दरोगा जी हमारे घर आए थे, सारा हम हमको तसल्ली दे के उसको पकड़ के लेके गए हैं। अब उसको जेल अपना भेजेंगे, सब कुछ करेंगे। यहाँ का प्रशासन हमारे लिए बहुत अच्छा है और मीडिया भाई भी बहुत अच्छा है।
अच्छा, जैसे मान लीजिए जो ये पकड़ा गया है और आने वाले समय में जैसे मान लीजिए पकड़ा, अभी पुलिस ने गिरफ्तार किया है, तो आगे चाहती क्या है आप, क्या ये क्या चाहती इसके लिए?
पहली बात तो मैं ये चाहती हूँ कि ये है नशेड़ी, है किसी की औलाद, इसको कम से कम चार पाँच महीने अंदर रहेगा तो इसकी नशे की लत छूट जाएगी, इसलिए मैं इसको भेज रही हूँ अंदर कि इसकी नशे की लत छूट जाएगी और अपना आएगा तो नेक ज़िंदगी जिएगा, फिर इसको समझ आएगा कि मेरे माँ बाप कैसे हैं, कौन है।
अच्छा, एक जिस तरह से ये नकली किन्नर है और आपके समाज को बदनाम करने का कार्य कर रहा है, तो ऐसे में यहाँ के जो आपके सामाजिक लोग हैं और यहाँ के जो जनतावासी हैं, तो इनको क्या जो है आप संदेश देना चाहती हैं?
जी। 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 बस मैं अपनी यहाँ अयोध्या फैज़ाबाद की जनता को यही संदेश देना चाहती हैं कि कोई भी आए तो सबके पास मेरा कार्ड बटा हुआ है, फ़ोन कीजिए, आए फ़ोन करें हमारे जजमान अयोध्या फैज़ाबाद के, और बधाई लेने के लिए नरगिस जाएगी, मंजू जाएंगी, ललिता जाएंगी और उसके बाद में अन्य साथी उनके साथ जाएंगे, अकेले कोई नहीं जाएगा। और वो किन्नर हैं, वो हमारे चेले नाती हैं, वही जाएंगे। अगर किसी भी भाई ने नटीन को या किसी को नेक दे दिया तो उससे दोबारा लिया जाएगा। और भाइयों से मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि जिसके घर में वो दो औरतें नटने आए, वो किसी भी तरह उनको बहला के फुसला के रख के और हमें फ़ोन करें, हमें बुलाएं। यही हम अपने जनता से चाहते हैं, हाथ जोड़ के विनती भी कर रहे हैं।
अभी आपने देखा जिस तरह से यहाँ पर ये पिंकी जी थी और इन्होंने बताया है और जनता को आगाह किया है कि अगर इस तरह का कोई फ्रॉड मिलता है तो आप तत्काल इनके नंबर पर फ़ोन करेंगे और लोग पहुंच करके उसको पकड़ने का कार्य करेंगे और अपने समाज को भ्रमित होने से, जो भ्रमित हो रहे हैं, बदनाम हो रहे हैं, उसको बचाने का कार्य करेंगे। मैं सुबोध श्रीवास्तव, TV one channel, Ayodhya.